हेलो गाइस, तो आज का जो चैप्टर है हमारा, आज option chain को हम लोग समझने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं प्रैक्टिकली। तो आप एनएससी वगैरह के साइड पर भी option chain देख सकते हैं, बट मैं आपसे आपको बोलूँगा कि आप सेंसिबल को ट्राई करो, बिकॉज सेंसिबल वगैरह काफ़ी ईजी है, फ्री है, कोई चार्ज देने की जरूरत नहीं है आपको। जैसा कि देख, देख सकते हैं कि हमने सेंसिबल का option chain लॉगिन कर लिया। तो अब मैं आपको दिखाना चाह-, दिखाना चाहता हूँ कि बिकॉज option chain होता क्या है। जैसा कि मैं बताऊँ आपको कि जब भी आप ऑप्शन में ट्रेडिंग करते हैं तो ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए ही बना है option chain. तो पहले हम समझते हैं कि ये सब चीज़ें होती क्या है, बिकॉज हम एज एकदम बिगनर लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं। तो अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और साथ ही साथ हमारे इस प्लेलिस्ट को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। हम इसमें बेसिक से लेकर के सब कुछ सिखाएंगे आपको, प्रॉपर गाइडेंस देंगे, प्रॉपर एक मेंटरशिप है जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। नॉर्मली ये सब चीज़ें आपको पेड कोर्स में सिखाई जाती है, बट हम आपके साथ फ्री में सब कुछ शेयर करने वाले हैं कि कैसे आप एक सेफेस्ट वे में ट्रेडिंग कर सकते हैं। बिकॉज काफ़ी सारे लोगों को स्टार्टिंग के दिनों में प्रॉपर नॉलेज नहीं होने की वजह से लोग काफ़ी बड़ा नुकसान कर लेते हैं, ठीक है। बिकॉज ऑप्शन में काफ़ी ज़्यादा पैसा बनाया जा, जाता है, लेकिन अगर आपको सही जानकारी नहीं है तो कहीं ना कहीं आप नुकसान भी कर लेते हो। चलो तो मैं स्टार्ट करता हूँ। देखो ये हमारा option chain है, यहाँ पर मैं निफ्टी को, निफ्टी को लगा लिया हूँ, ठीक है। ये मान लो कि निफ्टी का option chain है। तो इधर की साइड आप देख सकते हो कि ये है हमारा कॉल, ठीक है। ये आप कॉल देख, देख रहे हो, इधर का आपको कॉल दिख रहा होगा, एंड ये आप कॉल देख सकते हो, और इधर के साइड आप पुट देख सकते हो। ये देखो, ये होता है स्ट्राइक प्राइस, ठीक है, ये है स्ट्राइक। और यहाँ से आप एक्सपायरी, मतलब कौन सी एक्सपायरी का सिलेक्ट करते हो, जैसा कि मैंने बताया कि एक्सपायरी क्या होता है पिछले एक वीडियो में, अगर आपको नहीं पता है तो आप जाके देख सकते हो। देखो हर एक स्ट्राइक का अलग-अलग प्राइस होता है। ये देखिए, ये है L T P, L T P मतलब लास्ट ट्रेडेड प्राइस, इधर की साइड भी एल टी पी, ठीक है। तो और यहाँ पर देख सकते हैं कि निफ्टी फ्यूचर का प्राइस आपको पंद्रह हज़ार सात सौ सैंतालीस चल रहा है। इसे आप स्पॉट प्राइस भी बोल सकते हो और इसे ही करंट मार्केट प्राइस भी बोला जाता है। मतलब जो निफ्टी का प्राइस हो, जैसे कि मैं आपको, चलो मैं दिखाता हूँ आपको सिंपली, मैं अपने ब्रोकर में लेके चलूँ आपको, या फिर मैं निफ्टी का प्राइस ही खोल लेता हूँ, निफ्टी फिफ्टी, ठीक है। देख सकते हो कि पंद्रह हज़ार सात सौ बाईस आपको दिख रहा है ना, तो ये हो गया स्पॉट प्राइस निफ्टी का, ठीक है। ये हो गया। देखो नॉर्मली मैं बात करूं, अगर फ्यूचर की मैं बात करूं, जैसे कि आप फ्यूचर में देख सकते हो पंद्रह हज़ार सात सौ सैंतालीस चल रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, फ्यूचर के प्राइस में आपको थोड़ा बहुत अंतर देखने को मिल सकता है, थोड़ा सा प्राइस कम या ज़्यादा देखने को मिल सकता है, ये नॉर्मल सी बात है, इसमें कोई उतना च-, अन-, आपको घबराने वाली बात नहीं है, बहुत ही नॉर्मल सी बात है ये। तो निफ्टी फिफ्टी का ये चल रहा है प्राइस पंद्रह हज़ार सात सौ बाईस, तो ये क्या हो गया, ये स्पॉट प्राइस हो गया, या इसे करंट मार्केट प्राइस भी बोल सकते हैं कि मतलब जो निफ्टी का प्राइस चल रहा है, या फिर आप किसी भी स्पॉ-, अ, किसी भी स्टॉक का भी प्राइस देख सकते हो, मतलब जो मार्केट का प्राइस रियल टाइम चल रहा होगा उसे ही बोलते हैं स्पॉट प्राइस और उसे ही बोलते हैं करंट मार्केट प्राइस, सीएमपी, जिसे लोग शॉर्टकट में बोलते हैं, ठीक है।
एंड ये हो गया वाई इन लैक्स में, आप देख सकते हो वाई चेंज परसेंटेज यहाँ पर आपको दिख रहा है, इधर के साइड भी वाई दिख रहा है और इधर के साइड भी वाई चेंज परसेंटेज दिख रहा है। तो देखो ये सब पूरा कॉल का सेक्शन है, मतलब ये जितना भी आपको दिख रहा है ना ये सब कॉल के लिए है। अलग अलग स्ट्राइक प्राइस का स्ट्राइक प्राइस वाइज आप देख सकते हो। और ये जितना भी सेक्शन है ना वो सब पुट का लिए है, मतलब ये सब पुट का है, ठीक है, कि पुट का वाई कितना है, पुट का एलटीपी कितना है, सब कुछ है। चलो मैं अब एग्जाम्पल के समय पर समझाता हूँ, एकदम ईजी करते हैं हम इसे। जैसा कि मान लो कि आपका बुलिश व्यू है, ठीक है, तो बुलिश व्यू में आप क्या करते हैं, जाहिर सी बात है कॉल को आप बाई कर सकते हैं या पुट को हम लोग सेल करते हैं। जो ऑप्शन बायर होगा वो कॉल को बाई करेगा और जो ऑप्शन सेलर होगा वो पुट को सेल करेगा, अगर आपका व्यू बुलिश, बुलिश यानी कि मार्केट ऊपर जाने वाला है। इतने सारे स्ट्राइक प्राइस हैं, ये सब कॉल के लिए भी है और ये सब पुट के लिए भी है। देखो कॉल का प्राइस इधर है, मान लो कि आप पंद्रह हज़ार दो सौ का आपको स्ट्राइक प्राइस खरीदना है तो इसका प्राइस है एलटीपी मतलब प्राइस समझ जाओ, ठीक है। मान लो कि पंद्रह हज़ार तीन सौ का आपको स्ट्राइक खरीदना है कॉल का, तो इसका ये प्राइस हो गया फोर थर्टी एट, ठीक है। मान लो कि आपको पंद्रह हज़ार छः सौ का स्ट्राइक प्राइस खरीदना है कॉल, तो इसका ये प्राइस है। मान लो कि आपको पंद्रह हज़ार आठ सौ का खरीदना है तो इसका ये प्राइस है, ठीक है। ये सब कॉल ही है, जैसे कि आप देख सकते हो ये सब कॉल का ही प्राइस है। देखो हर स्ट्राइक प्राइस का ना अलग अलग प्राइस होता है, जैसे ये देख, ये देख सकते हो स्ट्राइक सब कॉल ही है लेकिन अलग अलग प्राइस दिखेगा, ठीक है। अभी हम और डिटेल में आगे समझेंगे कि कौन से स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करना चाहिए प्रॉपर बाई और सेलिंग के लिए, जिसमें आपको ज़्यादा क्लियर होगा। बिकॉज देखो जैसे मान लो कि मैं शेयर ले लेता हूँ एस बी आई का, एस बी आई का हमने स्टॉक ले लिया। अब मान लो कि 420 का वो उसका प्राइस चल रहा था, वो अगर बढ़ता है और आपने बाई कर रखा है, तो अगर स्टॉक का प्राइस 420 से मान लो कि 421 हो गया ना, तो आपको एक रुपये का प्रॉफिट होगा। सही बात है, आपने 420 पर खरीदा है और 421 प्राइस बढ़ गया, उसका एक रुपये बढ़ गया, तो आपको एक रुपये का प्रॉफिट हुआ ना। लेकिन ऑप्शन में वैसा नहीं होता है गाइस, ऑप्शन में आपको एक रुपये बढ़ने पर एक रुपये का प्रॉफिट नहीं होता है। अब ऑप्शन के प्राइस बढ़ते और घटते कैसे, उसके समझने के लिए आपको ऑप्शन का ग्रीक समझना होगा, जो हम आगे समझेंगे, ठीक है। उसमें डेल्टा होता है, उसमें थीटा होता है, उसमें वेगा होता है, उसमें आर ओ आई होता है, ठीक है, रो एक बोलते हैं आर एच ओ, ठीक है। ये सब नॉर्मली चीज़ आपको पता होनी चाहिए। ये सब मिलकर आपके ऑप्शन के प्राइस को बढ़ाते हैं। देखो इतने ज़्यादा जो स्ट्राइक प्राइस होते हैं ना, इतने ज़्यादा, इसका मेन डिफरेंस होता है कि हर एक, देखो अब मैं सिंपल से एकदम सिंपल करता हूँ आपके लिए। मान लो कि प्राइस बढ़ने वाला है, सिंपल सी बात है, प्राइस बढ़ने वाला है, ये चार सौ सैंतालीस चल रहा है ना, मान लो कि अभी ये प्राइस हो गया सोलह हज़ार पहुंच गया। कॉल, सभी कॉल, ये जितना भी कॉल है ना, इस सब का प्राइस बढ़ेगा बिकॉज मार्केट ऊपर गया, ये सबका प्राइस क्या होगा, बढ़ेगा, लेकिन हर एक स्ट्राइक प्राइस का अलग अलग प्राइस बढ़ेगा। मतलब ये मान लो कि पाँच सौ छत्तीस रुपये का है ना, तो ये मान लो कि कितना हो जाएगा, ये बढ़कर हो जाएगा पाँच सौ पचास। ये हम आगे समझेंगे एकदम डिटेल में, मैं अभी आपको दिखाना ट्राई करूँ। यहाँ से मैं चलता हूँ, यहाँ से देखो मैं डेल्टा को ऑन कर लेता हूँ। देखो ये सब ग्रीक्स है ना, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ग्रीक्स, ठीक है, यहाँ पर आपको ग्रीक्स दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको ग्रीक्स, यहाँ ग्रीक्स का सेक्शन दिख सकता है। ग्रीक्स के नीचे डेल्टा है, डेल्टा को मैं ऑन कर लेता हूँ, ठीक है, थीटा को मैं ऑन कर लेता हूँ। ये सब ग्रीक्स है। ये आगे जब तक आप ग्रीक्स नहीं समझ पाओगे तब तक ऑप्शन में थोड़ा सा कैलकुलेशन करना दिक्कत होता है, आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लगेगा, बट बहुत ईजी है, आप प्रैक्टिकली समझोगे, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। तो सिंपल मैं स्ट्राइक प्राइस को अगर, अ, एकदम ईजी करने का ट्राई करूँ ना, तो एकदम ईजी में आप समझने का ट्राई करो, बिकॉज जब तक आपको माइंड में छोटी छोटी चीज़ें क्लियर नहीं होंगी तब तक आपको अच्छे समझ में नहीं आएगा। तो मैं बताता हूँ, अगर आपका बुलिश व्यू है ना, और आप अगर कोई भी कॉल बाई कर रहे हो, कॉल बाई कर रहे हो, तो मैं कॉल बाइंग का बता रहा हूँ। मान लो कि आप पंद्रह हजार सात सौ का कॉल बाई कर रहे हो, इसे आप क्या कर रहे हो, बाई कर रहे हो, कॉल को बाई करो, ध्यान रखना। तो आपका बेसिकली व्यू क्या है, जब भी आप कॉल बाई करते हो तो बेसिकली व्यू ये होता है कि पन, आपने कॉल बाई किया, कौन सा कॉल बाई करेंगे आप, पंद्रह हजार सात सौ का। एक्सपायरी कौन सी है, आठ जुलाई की, ठीक है। तो आपका, आप बेसिकली ये ब-, ये कर रहे हो मार्केट में कि आठ जुलाई तक, ठीक है, मैक्सिमम एक्सपायरी, क्योंकि आप आठ जुलाई तक ही ट्रेड कर सकते हो, आठ जुलाई तक मार्केट पंद्रह हजार सात सौ से ऊपर ही रहेगा। आपने बाई किया, अब सपोज करो प्राइस कितना चल रहा है, पंद्रह हजार सात सौ सैंतालीस। अब देखो अगर मार्केट ऊपर जाता है, इससे मान लो कि चला गया मार्केट सोलह हजार पे, तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ प्रॉफिट होगा, या मार्केट चला गया सोलह हजार दो सौ पे, तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ प्रॉफिट होगा। तो आप जब भी कॉल बाई करते हो, जिस भी स्ट्राइक को सिलेक्ट करो, समझ लो सिंपल, मैं सबको लेके चलूंगा एग्जांपल, आपका, आपको कॉल बाई करना है बिकॉज आपका बुलिश भी हो, तो आप मान लो कि पंद्रह हज़ार सात सौ का कॉल बाई करो, तो बेसिकली आप ये बेट लगा रहे हो, ये सिम, और मैं आसान करूं, बेसिकली आपका माइंडसेट ये है कि मार्केट पंद्रह हज़ार सात सौ से ऊपर ही एक्सपायर होगा। एक्सपायर इन द सेंस आठ जुलाई को तीन बजकर तीस मिनट से पहले, अ, तीन बजे, तीन बजकर तीस मिनट तक मार्केट पंद्रह हज़ार सात सौ से ऊपर ही रहेगा, तब आप कॉल बाई कर रहे हो। बेसिकली ये व्यू होता है कॉल बाइंग करने का। और जब आपका बुलिश व्यू होता है तो आप क्या करते हो, पुट सेल करते हो, सेल करते हो ना, आप क्या करते हो, आप पुट को सेल करते हो। तो मान लो कि आप कौन सा पुट सेल कर रहे हो, मान लो सपोज कर लो कि आप पंद्रह हज़ार छह सौ का पुट को सेल कर रहे हो, आप कोई सा भी स्ट्राइक सेलेक्ट करो, इसका प्राइस देख सकते हो, प्राइस कितना है गाइस, प्राइस है आपका उनतीस रुपए, ठीक है, इसे आप सेल कर रहे हो। तो जब भी आप सेल करते हो तो अब आपका व्यू क्या है, मतलब अब आपका व्यू ये है, जब भी आप देखो सेलिंग कंडीशन में ये होता है कि मार्केट 15,600 से ऊपर कहीं भी एक्सपायर होना चाहिए। मतलब आपका व्यू क्या हो गया कि आपने 8 जुलाई का सिलेक्ट किया तो 8 जुलाई, ठीक है, 8 जुलाई को तीन बजकर तीस मिनट से पहले या फिर 8 जुलाई तक मान लो, मगर मैं टाइम नहीं लिखता हूँ, मतलब 8 जुलाई को मार्केट जो 15,600 का आपने सेल किया है पुट, आपने क्या किया है, आपने 15,600 का पुट को सेल किया है। तो आपका व्यू सिंपली ये है, आपका व्यू सिंपली ये है कि मार्केट 15,600 से नीचे नहीं जाएगा, 15,600 से ऊपर कहीं भी रहेगा ना तो आपको प्रॉफिट होगा। ये जो उनतीस रुपये वाला प्रीमियम जितना भी है ना वो हो जाएगा जीरो एक्सपायरी के दिन, ठीक है। तो आपने 29 पे सेल किया और आप बाई कितना पे करोगे, जीरो रुपए पे बाई करोगे या एक रुपए बाई करोगे, तो पूरा प्रॉफिट हुआ ना। तो जब भी आप जब भी आप किसी भी स्ट्राइक को सेल करते हो तो आपका व्यू क्या होता है कि मार्केट उसके नीचे नहीं जाएगा। मतलब आपने 15,600 का पुट सेल किया तो आपका व्यू ये है, आप ये बेट लगा रहे हो मार्केट में कि 15,600 से मार्केट नीचे नहीं जाएगा, 15,600 के मार्केट नीचे नहीं जाएगा, 15,600 से मार्केट ऊपर ही कहीं भी रहेगा। ऊपर अगर कहीं भी रहता है तो आपको जितना भी आपका प्रीमियम सेल किया रहोगे उतना का पूरा का पूरा मैक्स प्रॉफिट होगा, पूरा प्रॉफिट आपका। अब मैं बात करता हूं बेयरिश व्यू का। ये गाइस, ये अभी थोड़ा सा जो भी एकदम नए होंगे ना उनको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट लग रहा होगा, बट हम जैसे जैसे आप आगे के चैप्टर देखते जाओगे ना वैसे वैसे एकदम इतना ईजी लगेगा कि आप भी सोचने लग जाओगे कि इतना ईजी ऑप्शन होता है क्या। तो चलो मैं और ईजी करता हूँ इसे। अब मान लीजिए कि आपका व्यू है बेयरिश का, मतलब मार्केट नीचे जाएगा। तो अब नीचे जाने के कंडीशन में क्या करते हैं हम लोग, जो बाइंग करता होगा वो क्या करेगा, वो पुट को बाई करेगा, पुट को बाई करेगा, ठीक है। और जो सेलर होगा वो क्या करेगा, वो कॉल को सेल करेगा, बिकॉज मार्केट नीचे जाने वाला है, ठीक है। तो अब सिंपली समझते हैं जो बाइंग करता है, अब स्ट्राइक प्राइस उसके लिए कैसे क्या होता है, नॉर्मली एकदम प्रैक्टिकली समझिए। अब मान लीजिए कि आप 15,800 का पुट को बाई कर रहे हैं। अभी हम आगे समझेंगे कि आपको कौन सा प्रॉपर स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करना है ऑप्शन बाइंग करने के लिए या ऑप्शन को सेल करने के लिए। आप रफली आइडिया भी समझो, नॉर्मल सी चीजें हैं एकदम। अगर मान लो कि आप 15,800 का पुट, ये पुट में ले लेता हूँ, पुट अगर आप बाई कर रहे हो तो आप बेसिकली क्या बेट लगा रहे हो, आप बेसिकली आपका मेन टारगेट ये है कि मार्केट पुट जब बाई करोगे तो क्या होगा, मार्केट नीचे जाना चाहिए, ठीक है। जब भी आप पुट बाई करते हो गाइस, तो आपने जिस भी स्ट्राइक प्राइस को सिलेक्ट किया, मान लीजिए कि आपने 15,800 का स्ट्राइक ही सिलेक्ट कर लिया, तो आपका बेसिकली व्यू ये है कि मार्केट 15,800 के नीचे ही रहेगा।
समझ गए? मतलब आप पंद्रह हज़ार आठ सौ का अगर पुट बाई कर रहे हो तो आपका व्यू ये है कि बेसिकली पंद्रह हज़ार के मार्क, पंद्रह हज़ार आठ सौ के नीचे ही मार्केट एक्सपायर होगा। एक्सपायर इन द सेंस आठ जुलाई को मार्केट पंद्रह हज़ार आठ सौ के नीचे ही रहेगा, ठीक है। अभी रफली आप समझो, इतना इतना बहुत है। पंद्रह हज़ार आठ सौ के नीचे आप जिस भी स्ट्राइक को सिलेक्ट करोगे पुट बाइंग के लिए, तो आपका व्यू ये है कि मार्केट पंद्रह हज़ार आठ सौ के नीचे रहेगा, बिकॉज जब मार्केट नीचे जाता है तो पुट के प्राइस बढ़ते हैं, ठीक है। अब वैसे ही सपोज कर लीजिए कि कोई कॉल सेल कर रहा है, तो मान लीजिए कि आप कॉल सेल कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, आप कॉल सेल कर रहे हैं। आप सपोज कर लो कि आप पंद्रह हज़ार आठ सौ का ही इसे ही सेल करो, चलो मैं इसे ही ले लेता हूँ। आप इस वाले कॉल को सेल करो, इसका प्रीमियम कितना है, फोर्टी सिक्स रुपीज़ का प्रीमियम है, ठीक है। तो आप जब कॉल सेल कर रहे हो, ठीक है, फोर्टी सिक्स का प्रीमियम वाले को सेल कर रहे हो, तो आपका व्यू क्या है, कॉल सेल कब करते हैं, कॉल का प्राइस कब घटता है, जब मार्केट नीचे जाता है। तो आप बेसिकली व्यू क्या लगा रहे हो, मान लो आप कॉल ये सेल कर रहे हो, तो आप बेसिकली मार्केट में ये बेट लगा रहे हो कि मार्केट 15,800 के नीचे कहीं भी एक्सपायर होगा। मतलब 15,800 से लेकर अगर मार्केट 15,800 के नीचे कहीं भी एक्सपायर होता है ना, तो आपने ये जो 46 का प्रीमियम सेल किया है वो जीरो हो जाएगा एक्सपायरी के दिन, और आपके, आपका पूरा 46 का प्रॉफिट हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि देखो जैसे जैसे मार्केट मान लो अभी मार्केट कहाँ पे चल रहा है, पंद्रह हज़ार सात सौ पचास के आसपास चल रहा है, ठीक है। अगर मार्केट मान लो कि फिर चला गया पंद्रह हज़ार सात सौ पर चला गया, ठीक है, तो इसका प्रीमियम जो आपने 46 का सेल किया है वो जाहिर सी बात है कि वो 40 के आसपास चला जाएगा। तो जैसे जैसे मार्केट नीचे जाएगा ना, वैसे वैसे आपको प्रॉफिट होता जाता है, ठीक है। और मान लीजिए अगर एक्सपायर हो जाता है, मान लो कि अब कहाँ अपने अभी मार्केट है ना पंद्रह हज़ार सात सौ सैंतालीस के आसपास, तो मान लो कि मार्केट पंद्रह हज़ार सात सौ पर ही एक्सपायर हो जाता है, तो ये जो 46 वाला प्रीमियम है वो पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये कॉम्प्लिकेट लगेगा किसको, जो एकदम बिगिनर होंगे, जिसको कुछ नहीं आता होगा ऑप्शन में। तो एक बार वीडियो प्लीज़ फिर से देखना, आपको समझ में आ जाएगा। अभी हम स्ट्राइक प्राइस को लेकर एक आगे वीडियो बनाएंगे, डिटेल में बनाएंगे क्यों आपको कौन सा स्ट्राइक सेलेक्ट करना चाहिए, कैसे स्ट्राइक प्राइस के साथ बाई और सेलिंग करनी चाहिए, तो आपको डिटेल में क्लियर होगा। बट अभी आप रफली आइडिया समझो, बिकॉज ये हम option chain से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो हम आपको साथ शेयर कर रहे हैं। बिकॉज और मैं अगर नॉलेज दे दूँ आपको तो ये देखो, ये होता है एटीएम। अब ये एटीएम का आईवी, आईवी मतलब इम्प्लाइड वोलेटिलिटी, इसका इम्प्लाइड वोलेटिलिटी क्या है, 9.4। अभी हम आगे और समझेंगे डिटेल में क्या होता है। देखो एटीएम और आईटीएम और समझिए, जहां पर मार्केट चल रहा है ना अभी, उसके आस आसपास का जो भी स्ट्राइक होगा नियरेस्ट वो होता है एटीएम। जैसे मार्केट देखो अभी कहाँ चल रहा है, पंद्रह सात सौ सैंतालीस के आसपास चल रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एटीएम, इसका ये भी एटीएम हो गया और ये भी एटीएम होगा। एटीएम का आप देख सकते हो, मतलब जो भी है वो एटीएम होता है, मतलब मार्केट जहां पर भी चलता है ना वहां समझ सकते हो वो एटीएम का स्ट्राइक है। ओटीएम क्या होता है गाइस, देखो इधर का जो भी है वो ओटीएम है, जो ब्लू देखो, और इन द मनी ये है आईटीएम। ये क्या हो गया, ये जो भी हल्का सा आपको लाइट येलो में दिख रहा होगा ना, ये आईटीएम है और ये भी आईटीएम है।
ये देखो ये कॉल की तरफ है ना, तो ये कॉल का आईटीएम इन द मनी ऑप्शन हो गया, आईटीएम मतलब, और ये कॉल का एटीएम हो गया, एट, एट द मनी का ऑप्शन, ठीक है, और ये कॉल का ओटीएम हो गया। ये जितने भी व्हाइट में दिख रहे हैं ना आपको, ये ओटीएम है। कॉल की साइड कॉल का आईटीएम, कॉल का एटीएम, कॉल का ओटीएम, ठीक है। पुट की साइड ये हो गया, ये हो गया आपका पुट का एटीएम, ठीक है, और ये हो गया पुट का ओटीएम, और ये हो गया पुट का आईटीएम। बेसिकली अगर मैं एक और आपको आइडिया बताऊं तो ये होता क्या है, देखो जितने भी ओटीएम के स्ट्राइक प्राइस होंगे ना प्रीमियम, उसके सस्ते मिलेंगे। मैं आपको समझाने का ट्राई करता हूं basically, because in the money, at the money और आउट ऑफ द मनी आपको समझ में आना चाहिए। जितने भी ओटीएम होंगे वो चाहे कॉल के हो या पुट के हो, वो आप सस्ते मिलेंगे। जैसे देख सकते हो पंद्रह पाँच सौ ये ओटीएम का स्ट्राइक है, इसका प्रीमियम देख, देख रहे हो पुट में तेरह रुपये के आसपास है। और जैसे जैसे आप ओटीएम से इन द मनी को आते जाओगे वैसे वैसे प्राइस बढ़ते जाएंगे। जैसा कि देख सकते हो कि तेरह के बाद उनतीस रुपये होंगे, उनतीस के बाद साठ रुपये होंगे, और ये एटीएम का प्राइस कितना है, एट्टी थ्री रुपीज़ के आसपास। और इन द मनी वाले का प्रीमियम आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसा कि देख-, देखो जैसे जैसे आप इन द मनी आते जाओगे ना वैसे वैसे सबका प्राइस बढ़ते हुए जा रहा है, ठीक है। सेम होता है कॉल में भी, देख सकते हो ये ओटीएम के प्राइस है, देख सकते हो अट्ठारह रुपये है, पंद्रह हज़ार नौ सौ का स्ट्राइक का प्राइस। और ये देख सकते हो एटीएम का प्राइस सिक्सटी एट रुपीज़ है, और ये देख सकते हो इन द मनी में दो सौ पाँच रुपये मिल रहा है। मतलब जैसे जैसे आप ओटीएम से लेकर इन द मनी को जाते जाओगे वैसे वैसे प्रीमियम प्राइस बढ़ते जाते हैं, ठीक है, कॉल और पुट दोनों में। अब एक चीज़ आती है ये ओआई। ओआई क्या होता है गाइस, ओपन इंटरेस्ट, ठीक है। अभी हम इसके बारे में सेपरेट वीडियो बनाएंगे अलग से, काफ़ी अच्छा, काफ़ी डिटेल में, काफ़ी प्रैक्टिकली। ओआई चेंज, इसके बारे में वीडियो बनाएंगे जब ओआई को कवर करेंगे। ये जो डेल्टा थीटा ये सब है ना, ये ऑप्शन ग्रीक्स होता है। तो नेक्स्ट पार्ट में हम ऑप्शन ग्रीक्स को ही समझेंगे, बिकॉज ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइस। ऑप्शन में ऑप्शन ग्रीक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और बहुत ही ईजी, लोग बहुत कॉम्प्लिकेट करके बताते हैं, बट हम, हम आपके साथ एकदम प्रैक्टिकली चीज़ शेयर करेंगे जो काफ़ी ईजी होगा, ठीक है, जो काफ़ी आपको ईजी समझ में आएगा। तो बने रहिए हमारे साथ। अगर चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियो हम आपके साथ शेयर करते रहें। एंड इस ये पूरे प्लेलिस्ट को जो ऑप्शन सिंप्लीफाइड कोर्स है, ये बेसिकली हमने बिगिनर्स के लिए लॉन्च किया है, जिसे मार्केट का कुछ भी समझ में नहीं आता है, उनको कैसे option trading स्टार्ट करनी चाहिए, कैसे ऑप्शन, अ, में काम करना चाहिए, उनके लिए एक प्रॉपर गाइडेंस हमने फ्री में लॉन्च किया है। तो जितना भी हो सके आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो मिलते हैं फिर इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय।